So hello my dear friends, I hope you all are doing very good. चलिए आज हम देखेंगे थोड़ा पीएचडी के बारे में। तो यूनिवर्सिटी ऑफ hyderabad का यहाँ पे आप देख सकते हैं, this one the notification यहाँ पे लिखा हुआ है PhD notification and last date आपका 11th को है, यानी तकरीबन वन वीक का आपके पास डेट बचा हुआ है। तो जो बच्चे UGC NET के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो वो यहाँ पर से अप्लाई कर सकते हैं। 11th आपका लास्ट डेट है, ठीक है। तो आप UoH का वेबसाइट खोलेंगे, U O H dot A C dot in, यहाँ पे आप देख सकते हैं, या फिर मैंने टेलीग्राम लिंक पे भी दे दिया है इसका अपडेट, वहाँ पे आप देख लेंगे। और जो मेन पेज है उसके बाद इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो PhD program admission public notice, तो मैंने इस पर क्लिक किया। तो इसको क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पीडीएफ खुलेगा। Let us सी ये क्या है इस हमारे पीडीएफ में। जब तक यह खुल रहा है तब तक हम यह देखेंगे। हाँ, और जो फाइनल आपका ओएमआर सीट है, कुछ कुछ सब्जेक्ट्स के जो एग्ज़ाम हुए थे, जो कि यूनिवर्सिटी का खुद का एग्ज़ाम था, जो कि नेट के तहत नहीं था, जैसे पीएचडी इंग्लिश था, 15-20 सब्जेक्ट्स थे, बाकी 15-20 सब्जेक्ट्स का एडमिशन नेट के थ्रू होना है। आपको पता है कि आपके पास 3 स्कोर आ गया है अब, पीएचडी का है, UGC NET है और जेआरएफ है, यह टोटल 3 स्कोर है। तो यह आंसर की है, आप आंसर की मिलाएंगे। I think 9 या 10 तारीख को मेरिट लिस्ट आ जाएगी for your interview, I mean जो कि 18 से 21 के बीच होना है। चलिए अब हमारा पीएचडी का नोटिफिकेशन खुल गया है। तो यहाँ पे आप देखिए, यह जो पीएचडी है नोटिफिकेशन किन सब्जेक्ट से किन को थ्रू लेना, जैसे PhD in regional studies है तो इन्होंने UGC NET के स्कोर पे लिया, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के आ, कितने भी सीट्स हैं या फिर जो भी डिटेल्ड हैं, क्या क्राइटेरिया है, किनका नेट के थ्रू एग्जाम हो रहा है, किनका यूनिवर्सिटी एग्जाम खुद ले रही है। तो यहाँ पर देखिए आप जो है, let us just see, hmm, one second, या तो यहाँ पर टोटल 2 टाइप्स के एग्जाम थे, ठीक है। एक तो जो आपका है वह नेट के थ्रू एग्जाम था, उसको हम कैटेगरी लिखेंगे 1 या ए लिख देते हैं। चलिए, जो नेट के थ्रू हो रहा है वह ए है। तो नेट में आपके जिसके भी स्कोर जितने आए हैं, ठीक है, चाहे जेआरएफ हैं, नेट हैं, पीएचडी हैं, जो भी क्वालिफाई किए हैं, I hope कि आपके पास नेट का स्कोर अब आ गया होगा, वह आप इसके थ्रू अप्लाई करेंगे। लेटेस्ट से ए बी, हालांकि इन्होंने नहीं किया, हम अपने सुविधा के लिए। और एक बी है जो कि यूनिवर्सिटी खुद ने एग्जाम लिया है, वह नेट के स्कोर पे नहीं लिया, जिसका एग्जामिनेशन ऑलरेडी नाइनटीन्थ और ट्वेंटीथ नवंबर को कंडक्ट हो गया है। तो जो बच्चे पीएचडी में एडमिशन चाहते हैं वह अभी से आप अप्लाई कर सकते हैं। यह पीडीएफ आप देख लेंगे और आपका सब्जेक्ट जो भी होगा वह उसके तहत आप मैक्सिमम जो CSIR का सब्जेक्ट है और कुछ कुछ सोशल साइंस है वह नेट के थ्रू एडमिशन हो रहा है। मोस्ट प्रोबेबली क्या होता है, बच्चे इस चक्कर में नहीं अप्लाई करते हैं कि मेरा तो जेआरएफ हुआ नहीं, मेरा क्या होगा। हालांकि 75% वेटेज दिया गया है पीएचडी के लिए, तो there is a very high chance कि सिर्फ पीएचडी क्वालिफाई करने से आपका रिजल्ट नहीं होगा, ठीक है। सो मैं आपको यह एक वार्निंग समझ लीजिए या फिर एक आई ओपनिंग रिमार्क रहे, मैं आपको यह बताना चाहूँगा, आपका एग्जामिनेशन जो होगा वह आपका आई थिंक जनवरी में होना चाहिए, ठीक है, जनवरी एंड में होगा आपका एग्जाम, क्योंकि नोटिफिकेशन के बाद at least, at least 2 मंथ्स लगते हैं जब आपका नोटिफिकेशन आ जाता है, 2 मंथ्स एटलीस्ट लगेंगे। तो अभी आपका फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर चल रहा है, तो अगर मिड ऑफ नवंबर में आ जाती है नोटिफिकेशन तो एंड ऑफ जनवरी 2025 में आपका एग्जामिनेशन होगा। तो 2 मंथ आपके पास अभी भी हैं। चलिए let us, uh, clear this time UGC NET JRF examination. सिर्फ पीएचडी क्लियर करने से आपका एडमिशन पीएचडी में अच्छे यूनिवर्सिटी में होना इसलिए मुश्किल है क्योंकि 70% वो वेटेज दे रहे हैं, 70% रिटर्न का वेटेज है, 70% UGC NET का स्कोर का वेटेज है। Means you have to score very high, it is not only qualifying, it is also like merit oriented. तो आपको अधिक से अधिक क्वालिफाई, अधिक से अधिक स्कोर करने होंगे, then only you will be getting a good chance for the PhD admission. तो अब चीज़ें क्लियर हो गई है। अगर आपको पीएचडी करना है, स्कॉलरशिप रखना है, तो आपको जेआरएफ क्लियर करना होगा। हालांकि जो स्टेट यूनिवर्सिटी है या जो फिर अधिक पॉपुलर इंस्टीट्यूट नहीं है, वहाँ पर आपके अगर अच्छे स्कोर नहीं है, आपका पी जेआरएफ नहीं है, नेट नहीं है, सिर्फ पीएचडी भी क्वालिफाई है, तो वहाँ पे एडमिशन हो जाएगा। तो so wish you all the very best. चलिए आप लोग अप्लाई करेंगे, लास्ट डेट 11th है, मैंने आपको बता दिया है। और कोई भी अपडेट आएगा तो टेलीग्राम चैनल नीचे दिया हो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे। NviNomics से रिलेटेड जितने भी कोर्स के रिलेटेड जानकारी है वह सब यहाँ आप दे सकते हैं। हमारा कोर्स अभी क्लासेज चल रही हैं, कोर्स फी काफ़ी कम है। You can check out for any kind of doubt, details और anything, you can just call us at the given number. Thank you so much, bye bye, take care, wish you all the very best. Stay tune रहेंगे, जितने भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड नोटिफिकेशन आएंगे, चाहे जे एन यू का है, एच सी का है, HCU का है, अभी जे एन यू का अभी तक शायद नहीं आया हुआ है, आएगा तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा टेलीग्राम ग्रुप में। और मैं इस चैनल पे इंटरव्यू गाइडेंस कैसे होना है या फिर किस किस क्राइटेरिया से आपको जाना हो, क्योंकि 70-30 सबको पता है, बट, uh, शायद कल या परसों तक हमारा एक वीडियो यह हो जाएगा कि किस तरह से आपको एनटीए वालों ने या सी या UGC वालों ने, uh, एक लॉलीपॉप दिखा दिया है आपके जो रिजल्ट में है। मैंने देखा कि वह 3 तरह के रिजल्ट दिए हैं, you are PhD qualified, you are NET JRF qualified, that is assistant professor, you are JRF qualified. तो 3 के चक्कर में नहीं पड़ना, हमें टारगेट 1 रखना है, एटलीस्ट कम से कम हमारा टारगेट 2 रखना है, कम से कम अगर हमारा जेआरएफ नहीं हो रहा है तो कम से कम नेट जरूर से जरूर हो जाए। ओके, तो इतना आपको समझना है। पीएचडी क्वालिफाई करने से वह ना तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल रहेंगे, ना आपको स्कॉलरशिप मिलने वाली है। और पीएचडी में अच्छे जगह दाखिला लेने के लिए एटलीस्ट नेट का होना जरूरी है, तभी आपको 70% का अच्छा वेटेज मिलेगा, मेक श्योर। चलिए, फिर भी आप हिम्मत नहीं आ रहे, लेट्स सी क्या होता है। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे NviNomics के साथ। Bye bye, take care. Channel को सब्सक्राइब कर लेंगे और जो भी आपके फ्रेंड्स इच्छुक हैं पीएचडी में एडमिशन के लिए, वो यह वीडियो थोड़ा उनको शेयर कर देंगे if they are interested in the HCU। तो यह आप वेबसाइट पे देख लेंगे। चलिए गाइस, ऑल द बेस्ट, जय हिंद।